गुद मॉर्निंग एवरिवान वेल्कम बैक टू दे चैनल मॉर्निंग टी बना रही हूँ मैं तो इसके बाद मैं सोच रही थी कि अज जल्दी से में ब्रेक्फस्ट बना लू और ब्रेक्फस्ट बनाने के बाद लंच पी अगर जल्दी हो जाए तो मेरा जो बाकी का काम है वह करना है तो मैं अर्षपीता के लिए में पहले दूद उबाल लेती हूं बॉइल कर लेती हूं उसको दे देती हूं और एक्चुली क्या है कि देसरा जाना के बाद क्या हुआ कि चारो तरब एकदम चीज फैला हुआ है तो मुझे अभी वो सारे के सारे चीज एरेंज करना है उसको ठीक करके रखना है मतलब क्लीन देखना है और इधर में ब्रेकफस्ट के लिए मैं थोड़ा एक बॉयल कर लेती हूं कि मैं सोच रही थी आज ब्रेक्फस्ट में पड़ा था और राजमा बना दूंगी तो वो हो जाए रहा तो यह है मेरा ब्रेक्फस्ट इधर है राजमा बड़ाथा बॉइल एक और आचार तो लांज का प्रिपरेशन मैंने अल्रीटी कर लिये हैं और यहां पर मैंने जो स्वायबिन है इसको हलका बॉइल करके पूरा पानी लिचोर के रखी हूं और इसके अंदर में अभी डाली हूं जिंजर गालिक पेस्ट थोड़ासा हल्दी पाउडर और थोड़ासा नमक अकोडिंग की टेस्ट और अभी मैं लाल मिर्च पाउडर में आड़ कर रही हूं यह अपनी टेस्ट की हिसाब से आप याड़ कीजिएगा तो इसमें मैं डाल रही हूं जीरा पाउडर अपनी टेस्ट की हिसाब से और क्वांटिटी की हिसाब से टालिएगा और अच्छी तरह सब मसाला को मिक्स करना है अच्छी मैं इसको मेरिनेट करूंगी थो रासा में इसके अंदर मास्टर डॉयल डाल रही हूं पूरा मसाला और मास्टर के साथ इसको अच्छी तरह मिलाके ऐसे 15 मिनिट्स के लिए आप इसको मेरिनेट करके राखीए तो जब तक मारिनेशन चल रहा है तब तक मैं इधर थोड़ा मिल्क टी ले ले लेती हूँ अक्चली ब्रेक्फस्ट लेने के पाथ मन करता है थोड़ा सा चाई पीने का तो इस समय हम लोग जनरली क्या करते हैं तो दूद्ध चाई लेते हैं तो वह इसका प्रबरेशन चल रहा है तो डाल राइस और वींडी व्रायम मैंने अल्रीडी बना लिये हैं तो अब इससे मुझे स्वाविन की सबजी बनाना है यह चाई पीने के बादे में शुरू करतोंगी तो स्वाविन के सबजी बनाने के लिए मैंने ऐसे चार आलो और इसको ऐसे स्क्वायर करके मुझे काटना है और मैं यहां पे दो ग्रीन चीली और एक मीडियम साइच का ओनियन लिये हूँ और जरम हो गया है अली में अली फ्राइ कर देती हूँ तो उसके बाद में अभी ऑनियन उसे ऑल में बडाल दिये हूँ और तेल के अंदर पहले में जीरा और सुखा लाल मिच डाली हूँ अच्छी तरह ओनियन फ्राइ हो गया है अई मैं इसके अंदर डालूंगी जिंजर और गर्लिक और ग्रीन चीली का पेस्ट थोड़ा सा पानी दे रही हो अच्छी तरह मसाला को मिक्स करना है तो अगे मैं एक एकर केस के अंदर एक मिडियम साइज का टामेटो डाल ली हूँ और थोड़ा सा पानी दे रही हूँ क्योंकि मैं अभी मसाला दे रही हूँ जीरा पाउडर डाली हूँ थोड़ा सा धनिया पाउडर सुगर डाल रही हूँ वान टी स्पून अच्छे तरह मिला लूँगी देखी अभी ओयल निकल गया है अभी मैं सॉल्ट अकोडिंग टेस्ट और थोड़ा सा हल्थी पाडर दे रही हूँ अच्छे तरह मिला के मैं अभी सुवाबिन डाल दूंगी इसके अंदर और सुवाबिन कोई मसाला के साथ अच्छे तरह मैं मिला लूँगी ताकि उहां से थेद्रे ओयल निकल के आए तो देखे ओयल निकल गया है मैं ग्रीन तीरी डाल गई हूँ और जो मैंने पोटेटो को प्राइ कर रेशिपी वह अभी दे लिए है वह की अर्वक शरी मसाला के दू रालू स्कीला के मिला रही है और ते निकल गया है इसका मतलब मसाला अच्छे तरह तरह प्राइश हो गया है और जो मसाला के जो तो एक गराउस मेल है वह भी निकल गया है आप से तरह में अभी इतको मिला रहे हैं हो गया है मेरा अल्मोस्ट ड़न अभी में थोरा सा गरम पानी के अदर डालें ही तो मेरा स्वाविन का सब्जी जेडी हो जाएगा और डाल राइस स्वाविन के सब्जी और विंडी आज मेरा लंच का मेनू है तो आप मुझे बताएगा कि आज का लंच आप लोगों कैसे लागा तो यही मेरा एक्स्ट्रा काम है देखे चारों तरफ सामान फैला हुआ है अभी सब को मुझे ठीक से अरेंज करना है मैंने सब अरेंज कर लिया है मुझे तो बहुत याच्छ लग रहा है एकदम साब सुत्र दिखाई दे रहे हैं और नीचे का पुर्शन भी मैंने एकदम ठीक कर दिया है है हरे एक बॉक्स का अलग-अलग बॉक्स मैंने बना के उसको अरेंज करके रखी हूँ है कि भूट अच्छ लग रहा है मुझे तो यह फास्ट पर मैंने सारे के सारे मसाला एरेंज करके रखी हूँ और इसके आड़ी करऊ है जहाँ पर मैं जो बिशक्यट है हूँ वहा है अरेंज करके रखी हो ताकि किसे का थूणने में तकलिफ ना हो तो गाई यह जही बेब में फिनिश के तो आज का ब्लोग कल मिलेंगे नए ब्लोग के साथ तब तक टेक यार बाई